मोहर कुछ इस प्रकार की होती थी, जिसमें न सिर्फ जो मालिक है उसका नाम और पदवी लिखी जाती थी, बल्कि चिन्ह बनाए जाते थे, जिससे कि जो भाषा को ना समझ सके वो व्यक्ति भी, अर्थात यदि वो अनपढ़ भी है तो भी इसे देखकर एक हद तक समझ जाते थे कि वस्तु कहाँ पहुँच रही है और किन के पास इसको जाना है और किन चीज़ों से संबंधित। इस प्रकार की मोहरें लगाई जाती थी। एक उदाहरण आप देखेंगे जो संभवतः मालिक का नाम एवं पदवी दिखाई देता है, क्योंकि।